titanic जहाज को ना डूबने वाला जहाज माना जाता था। ये सन 1912 की बात है, जब titanic जहाज अटलांटिक पार कर रहा था और ये यात्रा बहुत ही आलीशान थी। जहाज में हर तरह के लोग सवार थे, अमीर लोग फर्स्ट क्लास में, रोमांच पसंद लोग सेकंड क्लास में और मेहनतकश क्रू मेंबर्स थर्ड क्लास में। ये सभी लोग एक नई शुरुआत की उम्मीद से जहाज पर सवार थे, लेकिन अचानक एक भयानक हादसा हो गया। सौ साल से भी ज्यादा समय बीत गया, पर वो हादसा आज भी हमारे दिलों में ताजा है। लेकिन क्या होगा अगर मैं आपको बताऊं कि किसी इंसान ने कुछ नया और शायद थोड़ा खतरनाक करने का फैसला किया। titanic जहाज तो बहुत पहले डूब गया था, जब हम में से कई लोग पैदा भी नहीं हुए थे, पर titanic इतना मशहूर है कि हम सब उसे असल में देख पाते तो बहुत अच्छा लगता। नमस्ते दोस्तों, और हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम एक ऐसे सफर पर निकल रहे हैं जहां इतिहास और रहस्य का अनोखा संगम है। Titanic दो की यात्रा। सीट बेल्ट लगा लीजिए क्योंकि ये कहानी उतार चढ़ाव और रोमांच से भरपूर है। बहुत से लोग titanic नाम के जहाज का दुखद किस्सा जानते हैं। इसे एक ना डूबने वाला जहाज कहा जाता था क्योंकि ये उस वक्त का बहुत बड़ा और शानदार जहाज था। 1912 में ये इंग्लैंड से न्यूयॉर्क के लिए अपनी पहली यात्रा पर निकला था। रास्ते में एक भयानक हादसा होने से पहले ये फ्रांस के दो जगहों पर रुका था। कनाडा के पास समुद्र में ये जहाज एक बहुत बड़े बर्फ के टुकड़े से टकरा गया, जिसे ice berg कहते हैं। दुर्भाग्य से जहाज पर सवार 1500 से ज्यादा लोग मारे गए थे। Australian बिलियनेयर Clive Palmer वह इंसान है जिन्होंने एक नया titanic बनाने के बारे में सोचा। Titanic 2 जहाज बनाना उनका बहुत पुराना सपना था। क्लाइव ने सबसे पहले 2013 में Titanic 2 बनाने की अनाउंसमेंट की। 2018 में फिर वह सामने आए और उन्होंने 2022 की लॉन्च डेट को अनाउंस किया। इसी बीच कोविड 19 सारी दुनिया में आ गया। इसकी वजह से Titanic 2 बनाने के सभी प्रोग्राम्स को बंद कर दिया गया। कई कोशिशें और नाकामयाबियों के बाद ऑस्ट्रेलिया के अरबपति Clive Palmer ने Titanic 2 जहाज को दोबारा बनाने का ऐलान किया है। इस जहाज को साल 2027 में अब लॉन्च करने की योजना है। Titanic 2 नाम का एक नया जहाज चीन की सरकारी कंपनी सीएससी जिंगलिंग शिपयार्ड द्वारा बनाया जाएगा। ये जहाज 1912 के titanic जहाज के हादसे में मारे गए और बच गए लोगों की याद में बनाया जा रहा है। अप्रैल 2012 में Clive Palmer ने blue star line नाम की एक नई कंपनी शुरू की थी। असली titanic जहाज को आयरलैंड में Harland and Wolff नाम की जहाज बनाने वाली कंपनी ने बनाया था और ये जहाज व्हाइट स्टार लाइन नाम की कंपनी का हुआ करता था, लेकिन Titanic 2 को blue star line चलाएगी। तो आइए जानते हैं Titanic 2 के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। Titanic 2 में बहुत ही बढ़िया नेविगेशन टूल्स होंगे जो जहाज को किसी भी परेशानी से दूर रखने में मदद करेगा। जहाज का निचला हिस्सा ज्यादा चौड़ा होगा ताकि जहाज ज्यादा मजबूत रहे। जहाज पर हर किसी के लिए पर्याप्त लाइफ बोट्स और लाइफ जैकेट्स होगी। ये शानदार जहाज बिल्कुल titanic जैसा दिखेगा, अंदर और बाहर दोनों तरफ से। इसमें वही कमरे, सजावट और फैंसी चीजें होंगी, बिल्कुल असली titanic जैसी। यहाँ तक कि फर्स्ट क्लास, सेकंड क्लास और थर्ड क्लास वाले कमरे भी होंगे, ठीक वैसे ही जैसे उस जमाने में थे। आप पुराने फैशंस वाले कपड़े भी पहन सकते हो अगर आप चाहो, लेकिन यह जरूरी नहीं है।
Titanic 2 उसी राउट पर चलेगा जिस राउट पर बहुत समय पहले titanic गया था। ये जहाज भी titanic की तरह लोगों को अटलांटिक पार करके ले जाएगा। यह अपना सफर इंग्लैंड के साउथहैम्पटन से शुरू करेगा और अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में खत्म करेगा। अभी तक किसी ने नहीं बताया कि टिकटों की कीमत कितनी होगी, लेकिन यह 1912 की तुलना में शायद बहुत अधिक महंगी होगी। उस वक्त सबसे सस्ते कमरे थर्ड क्लास की कीमत लगभग 40 डॉलर थी, जबकि सबसे महंगे कमरे फर्स्ट क्लास की कीमत 150 डॉलर थी और सबसे फैंसी कमरे पार्लर स्वीट्स की कीमत तो 4350 डॉलर थी। अगर आप आज titanic जहाज का टिकट खरीदते तो कितना खर्च आता? फर्स्ट क्लास सूट लगभग पचहत्तर हजार सात सौ अट्ठासी डॉलर, सेकेंड क्लास लगभग एक हजार चवालीस डॉलर, थर्ड क्लास लगभग दो सौ इकसठ डॉलर छह सौ छियानवे डॉलर। निश्चित रूप से नया जहाज और भी बड़ा होगा। इसे असली titanic जहाज से दस हजार टन ज्यादा वजन उठाने के लिए design किया गया है। टन को समझना थोड़ा मुश्किल हो सकता है, इसलिए ऐसे सोचें, नया जहाज असली जहाज से दस हजार ज्यादा कारों जितना भारी होगा। नई titanic जहाज में 2435 यात्रियों और 900 क्रू मेंबर्स के लिए इतनी जगह होगी कि यह लगभग एक छोटे से शहर के जैसा होगा। हर किसी को आरामदेह रखने के लिए घूमने के लिए पूरे नौ डेस्क होंगे। नया titanic जहाज पहले वाले से भी बड़ा होगा, जो कि आठ सौ तिरासी फीट लंबा होगा। यात्रा को सुपर मजेदार बनाने के लिए वे एक स्विमिंग पूल, एक थिएटर और यहाँ तक कि एक कैसीनो जैसी चीजें भी जोड़ने की योजना बना रहे हैं। लेकिन असली titanic की तरह इस जहाज में भी कोई टीवी नहीं होगा और शायद इंटरनेट सेवा भी नहीं होगी। Titanic 2 में सब कुछ लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का नहीं होगा। मसलन जहाज को चलाने के लिए डीजल इंजन का इस्तेमाल किया जाएगा और ठीक पहले titanic की तरह इसमें भी चार धुएं निकालने वाली चिमनियां होंगी। Titanic 2 की खबर सुनकर दुनिया दो भागों में बंट गई। कुछ लोग इसे मरे हुए लोगों का अपमान मानते हैं, वहीं कुछ लोग इस रोमांचक यात्रा का मजा लेने के लिए इंतजार कर रहे हैं। कुछ लोगों को शायद नए titanic पर जाना अच्छा ना लगे, क्योंकि पुराने titanic के डूबने की दुखद कहानी उन्हें याद दिलाती रहती है। उन्हें ये भी लगे कि हादसे में मारे गए लोगों के सम्मान के लिए यह ठीक नहीं है। कुछ लोग इसे अशुभ भी मान सकते हैं, क्योंकि दोनों जहाज़ों का नाम एक ही है। ये अजीब भी लग सकता है कि किसी डूबे हुए जहाज के नाम पर एक नया जहाज बनाया जाए, ये उम्मीद करके कि उससे ढेर सारा पैसा कमाया जाएगा। चालीस हजार से भी ज्यादा लोग पहले ही Titanic 2 की पहली यात्रा पर जाना चाहते हैं। कुछ लोग तो सबसे शानदार कमरों के लिए एक मिलियन डॉलर्स जैसी रकम देने को भी तैयार हैं। लगता है फिल्म निर्देशक James Cameron की तरह लोगों को titanic का कॉन्सेप्ट वाकई पसंद आ रहा है। जो भी ये नया जहाज बनाएगा उसके लिए ये सोने की खान साबित हो सकता है। क्या आप Titanic 2 पर जाना चाहेंगे? Titanic 2 के बारे में अपने विचार हमें जरूर बताएं और ऐसे ही और वीडियो के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।